गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इससे पिछले क्लास में मैंने आपको चाय जनगोष्ठी के बारे में समझाया था। आज हम प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। प्रश्नावली, असम का पहला चाय बागान कौन सा है और कब स्थापित हुआ था? असम का पहला चाय बागान छाबुआ चाय बागान है और ये कब स्टार्ट स्थापित हुआ था? इसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1835 में स्थापित किया था। पहले पन्ने में ही है, चौथे लाइन में। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1835 में स्थापित किया था। दूसरे प्रश्न के आगे बढ़ते हैं। असम की पहली चाय कंपनी का नाम क्या था और कब स्थापित हुआ था? ये भी इसी पन्ने में ही है। उसी लाइन के नीचे में आप देख सकते हो। असम की पहली चाय कंपनी का नाम असम चाय कंपनी था और इसकी स्थापना 1840 में हुई। प्रश्न नंबर तीन, गिरमिटिया और आर काठिया चालान के बारे में आप क्या जानते हैं, लिखिए। गिरमिटिया और आर काठिया। असम चाय कंपनी की स्थापना के बाद ही असम चाय की खेती का व्यापक रूप से विस्तार हुआ था, लेकिन उसके आवश्यकता अनुसार स्थानीय मजदूर को भी काफ़ी अभाव हो गया था। लेकिन आवश्यकता अनुसार स्थानीय मजदूरों का भी काफ़ी अभाव था, इसलिए चीन और भारत के विभिन्न प्रांतों से मजदूर को इकट्ठा करने का उन्होंने विचार किया। इसके लिए कंपनियों ने कुछ बिचौलियों को नियुक्त किया था। फिर इन बिचौलियों ने पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड, मद्रास, आंध्र प्रदेश इत्यादि जगहों से मजदूरों को जमा किया था। इस तरह असम में मजदूरों को लाने का कार्य को मजदूरों को लाने का कार्य को मजदूर चालान कहा जाता था।
मजदूर चालान दो प्रकार के होते थे। पहला गिरमिटिया चालान और दूसरा आरकठिया चालान। लिखित समझौते के अनुसार, एग्रीमेंट के अनुसार निश्चित समय के लिए जो मजदूर लाया जाता था उन्हें गिरमिटिया चालान कहा कहलाता था। और जिन मजदूरों को बिना समझौतों के बगैर छल बल कौशल से लाए गए इन मजदूरों को आड़काठिया चालान कहा जाता था। अब हम तीसरे प्रश्न के आगे बढ़, तीसरा तो हो गया, चौथे की ओर आगे बढ़ते हैं। चाय जनगोष्ठी समाज के दस जातीय और उपजातियों के नाम लिखो। चाय जनगोष्ठी समाज की अनेक जातियाँ और उपजातियाँ हैं, जैसे मुंडा, सावताल, कुर्मी, तांती, घटवार, कोयरी, तासा, तेली, धनोवार, बड़े आदि। आगे बढ़ते हैं। चाय जनगोष्ठी के बीच कौन कौन से धर्म के लोग हैं? चाय जनगोष्ठी के बीच हिंदू और ईसाई धर्मों के लोग अधिक हैं। हिंदू और ईसाई धर्मावलंबी की संख्या के लोग अधिक है। स्वाधीनता संग्राम से पहली महिला शहीद का नाम क्या था? स्वाधीनता संग्राम से पहले महिला शहीदा का नाम है मोंगड़ी उड़ाओ, मांगड़ी उड़ाओ। आगे बढ़ते हैं। असम आंदोलन में प्राण निछावर करने वाले, असम आंदोलन में प्राण उत्सर्जित करने वाले चाय बागान के प्रथम शहीद का नाम क्या है? असम आंदोलन में अपने प्राणों को उत्सर्जित करने वाले चाय बागान के प्रथम शहीद का नाम है बादना उड़ाऊं। ये थे हमारे सात प्रश्न। आठवें प्रश्न में है, संक्षेप में लिखना है हमें। मेघराज कर्मकार, संतोष कुमार तपन और साइमन सिंह।
मेघराज कर्मकार। चाय जनगोष्ठी के जिन लोगों ने असमिया भाषा साहित्य चर्चा कर ख्याति अर्जन की थी, इनमें इनका अमूल्य योगदान है। ऊपरी असम के जमीता चाय बागान के मेघराज कर्मकार का नाम भी प्रमुख है। और इसी चाय जनगोष्ठी समाज के वे प्रथम साहित्यिक पेंशनर है। इन्होंने चालू वचन सहित उनकी कई किताबें भी प्रकाशित है। असम प्रकाशन परिषद ने मेघराज कर्मकार रचनावली का प्रकाशन भी किया है और वे हाई स्कूल में अध्यापन भी, वे बरबरुआ हाई स्कूल में अध्यापन भी करते थे। ये था हमारा मेघराज कर्मकार के बारे में। अब हम संतोष कुमार तपन के बारे में जानते हैं। संतोष कुमार तपन एक असमिया भाषा साहित्य के लेखक और समाजसेवी थे। मरान के संतोष कुमार तपन की मुंडा जाति चमू परिचय जो पुस्तक है, चाय जनगोष्ठी की एक पहली प्रकाशित पुस्तक है। वे असम चाय जनजाति छात्र संघ के संस्थापक सचिव थे। उनके पिता का नाम दयाल तपन और माँ का नाम मार्था तपन था। इनका जन्म 1924 में हुआ। इन्होंने जोरहाट जेबी कॉलेज से स्नातक की डिग्री प्राप्त करने के बाद तपन ने समाज सेवा के साथ साथ साहित्य की साधना भी की थी और इनके पत्र पत्रिकाओं, विभिन्न पत्र पत्रिकाएँ और लेख भी प्रकाशित हुए हैं। ये अपना जीवन सरल, सहज रूप से बिताते थे। ये था हमारा संतोष कुमार तपन के बारे में। अब हम बढ़ते हैं साइमन सिंह होर।
साइमन सिंह होर उन्नीस सौ उनतीस में टियोक में जन्म हुआ था इनका। इनके पिता का नाम मासीराम होर और माता का नाम सारा होर थी। इन्होंने शिवसागर के मिशन स्कूल में अपनी शिक्षा की शुरुआत की। उसके बाद इन्होंने जोरहाट के जेबी कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की। इन्होंने अपनी सरकारी नौकरी को ठुकरा कर समाज सेवा की ओर ध्यान दिया। ये ईसाई धर्मावलंबी थे, लेकिन फिर भी हिंदू धर्म के नामघर बनाने के लिए इन्होंने अपने ज़मीन का दान भी दिया था। शिक्षक के बारे में इन्होंने सोचकर जो पिछड़े इलाके में उन्होंने स्कूल की स्थापना की, शिक्षा की रोशनी फैलाई थी। देश की स्वाधीनता संग्राम में चाय जनगोष्ठी का भी बड़ा योगदान है और इनका देहांत 26 जून उन्नीस सौ उनासी को हो गया। धन्यवाद।